बच्चों आप त्रिभुज और त्रिभुज के प्रकारों के बारे में जानते हैं त्रिभुज का एक प्रकार है समकोन त्रिभुज समकोन त्रिभुज याने एक ऐसा त्रिभुज जिसका एक कोन नब्य अंश का होता है और बाकी दो कोन नियून कोन होते हैं ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यदि एक कोण नब्य अंश का है तो बाकी दो कोणों का योग नब्य अंश का होगा त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 अंश इसलिए बाकी दो कोणों के प्रत्ते कोण नब्य अंश से कम के होंगे इसलिए हम उने नियूनकोंड कहते हैं कक्षा नवमी में त्रिकोंड मिती अध्याय में आपने यह देखा था कि त्रिकोंड मिती अनुपात क्या होते हैं त्रिकोंड मिती अनुपात याने शाइन थीटा, कौस थीटा, टैन थीटा, कोसेक थीटा, सेक थीटा और कौट थीटा, यह तरिकोंड में पिति अनुपात क्या हैं legal समकोंड त्रिपुज के एक निश्चित निवन कोंड के लिए जब हम भुजाओं के अनुपात को लेते हैं अलग-अलग भुजाओं के अनुपात को जैसे लंब और कर्ण का अनुपात लिया तो हम उसे कहते हैं साइन थीटा यदि हम आधार और कर्ण का अनुपात लेते हैं तो उसे हम कौस्थिटा के नाम से जानते हैं बिल्कुल इसी प्रकार यदि हम लंब भुजा और आधार भुजा का अनुपात ले ले तो हम उसे टैन्थिटा के नाम से जानते हैं और इनका विलोम है कोसेक थिटा, सेक थिटा और कॉट थिटा तो बच्चों चलो हम एक समकों तो इसके लिए एक समकॉंक टिभुझ लेले यहां से हमेक आधार रिखा खीच लेते हैं अब बिन्दू A पर हम एक लम खीचते हैं इसके लिए चांदे की सहायता से यहां पर हम एक नभ्यांश का खोन बनाता हुआ लम्ब खीच लेते हैं और यह हो गया लम्ब A-C C को बिंदू B से मिला दिया तो इस प्रकार हमें एक समकोन त्रिभुज A-B-C प्राप्त हो गया अब इस समकोन त्रिभुज A-B-C के न्यून कोणों के लिए हम त्रिभुज को ऐसे ले लेते हैं बच्चों एक बात ध्यान रखना कि किसी भी समकोन त्रिभुज में जो हम न्यून कोण लेते हैं जिसके लिए हमको त्रिभुज मित्य अनुपाद ग्याद करना है उसके सम्मुख भुजा ही लंब होती है तो इस स्थिति में यदि हम यहां न्यून कोण B ले और उसे नाम दे देते हैं थीटा तो इस थीटा के लिए उसकी सम्मुख भुजा A-C वो जो है वो लंब होगी तो साइन थीटा क्या होगा क्योंकि हम जानते हैं साइन थीटा होता है लंब बटे कन तो साइन थीटा का मान यहां होगा A-C बटे B-C ठीके और उसका विलों जैसे के हम जानते कोसेक थीटा होता है तो कोसेक थीटा का कन बटे लंब तो उसका मान हो जाएगा B-C बटे A-C बिल्कुल इसी प्रकार हम यदि कॉस्थिटा की बात करें तो कॉस्थिटा का मान होगा वो किन भुजाओं का अनुपात होता है आधार भुजा और कर्ण भुजा तो आधार यहाँ पर है A B और कर्ण है B C तो वो हुआ A B बटे B C और इसका विलोम सेक की बात करें तो सेक का मान हो जाएगा B C बटे A B चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं 10 थिटा की 10 थिटा किन भुजाओं का अनुपात है लंब, भुजा और आधार भुजा तो लंब है यहाँ A C और आधार है A B तो वो हुआ A C बटे A B इसका विलोम कौट थिटा जो की होगा आधार बटे लंब तो हम कहेंगे A B बटा A C अब एक काम करते हैं हम दूसरे नियोन कोण की बात करते हैं इसमें जो कोण C है वो दूसरा नियोन कोण है इसे नाम देते थे थिटा वन अब थीटा वन के लिए हम सारे नियोन त्रिकोर्ण मित्य अनुपाद ग्याद कर लेते हैं तो सबसे पहले फिर से बात करेंगे किसकी साइन थीटा वन की साइन थीटा वन के लिए आप ध्यान से देखिए कि C के सम्मुख भुजा कौन सी है A B याने की यहाँ पर अब लम कौन हुआ A B तो साइन थीटा वन बराबर हो गया A B बटा B C क्यूंकि कर्ण तो B C ही है और इसका विलों जब हम कोसे थीटा वन की बात करेंगे तो हमें मिलेगा B C बटा A B चलिए बात करतें कौस थीटा वन की कौस थीटा वन में क्या होगा आधार बटे कर्ण यहाँ पर अधार कौन होगा यहाँ आधार है A C थीटा वन के लिए आधार A C और कर्ण अगे B C तो फिर मान हुआ कौस थीटा वन का A C बटा B C और इसका विलों हम बात कर रहे हैं सेक थीटा वन की बटे आधार याने की AB बटा AC और कोट थीटा वन होगा इसका विलोम AC बटा AB